हेलो दोस्तों, मैं हूँ दीपाली और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम Matar Paratha की रेसिपी देखने वाले बहुत ही इजी वे में, सिंपल और बहुत ही टेस्टी। तो इंग्रेडिएंट्स देखते हैं क्या क्या लगने वाले हैं। यहाँ पे डेढ़ कटोरी मैंने ताज़े मटर लिए हैं। तो इसको मैं दो सीटियाँ लगाने वाली हूँ। अगर आप फ्रोज़न यूज़ कर रहे हैं तो आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। तो ये मटर को मैंने छील लिया है, अब इसको एक बार धो लेती हूँ और थोड़ा सा पानी डाल के हमें इसको कुकर में सीटी लगानी है। और सीटी लगाने से पहले हम इसमें थोड़ा नमक भी डालेंगे, तो नमक डाल देते थोड़ा, और एक बड़ा चम्मच में चीनी भी डाल रही हूँ। और ढक्कन लगा के दो सीटियाँ लगा लेते हैं। फुल गैस पर दो सीटियाँ लगानी है। जब तक हमारी ये सीटियाँ लगती है, कुकर ठंडा होता है, तब तक हम आटा गूंद के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे चपाती के जैसे ही सॉफ्ट आटा हमें गूंद के रेडी रखना है। तो मैंने ये गूंद लिया है, साइड में रखती हूँ। तब तक हमारी सीटियाँ हो चुकी है। अब ये ठंडा करने के लिए मैं थोड़ा इसको चन्नी में डाल दिया है ताकि इसका जो पानी है वो भी नीचे चला जाए, एक्स्ट्रा वाला पानी। अब ये मटर जो उबले हुए मटर है उसको थोड़ा ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद इसको मिक्सी में हमें चलाना है। तो यहाँ पे चार पांच हरी मिर्चें मैं ले रही हूँ और लहसुन की कलियाँ एक आठ दस लेनी है। यहाँ पे मटर हमारे उबले हुए हैं तो वो काफ़ी सॉफ्ट है, तो हाथ से भी हम मसल सकते हैं। हाथ से मसल के सिर्फ उसमें ये मिर्ची और लहसुन की कलियाँ, इसका पेस्ट हम ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे अभी मिक्सर में ही इसको चला रही हूँ। तो थोड़ा दरदरा हमें पीसना है, एकदम फाइन ऐसी पेस्ट नहीं करनी है। या फिर आप स्मैशर से भी उसको थोड़ा स्मैश कर सकते हैं। तो ये मैंने थोड़ा दरदरा पीस लिया है। अब इसको तड़का लगाएंगे ताकि इसका जो स्वाद है और ज़्यादा बढ़ जाए। और उबालने की वजह से थोड़ा ये चिपचिपा होता है, थोड़ा सा हल्का इसको हमें ड्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सा। तो यहाँ पे तड़के में मैंने जीरा डाला है आधा छोटी चम्मच। जीरा थोड़ा सा चटकने लगता लग गया तब हम इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे, वन फोर्थ चम्मच का भी थोड़ा सा आधा, या फिर दो या तीन पिंच बोल सकते हैं इतना। और उसके बाद इसमें हम ये जो हमने मिक्सर में चला के रखा है मटर का मसाला स्टफिंग, वो इसमें डालेंगे। कुछ मिनटों के लिए हम इसको बस सौटे करेंगे यहाँ पे।
हमने इसमें मिर्ची ऑलरेडी डाली हुई है, इसे तड़के में और कुछ डाला नहीं है हमने। गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो मसाले में छोटी चम्मच है ये ये धनिया पाउडर डाला है और गरम मसाला। गरम मसाला भी आधा छोटी चम्मच है। थोड़ा सा मैंने अजवाइन डाला है। अजवाइन आप स्किप मत करिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है उसे। जब हम खाते समय मुँह में आता है ना, उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और ये नमक डाल दिया है। अब ये सारे मसाले डालने के बाद एक बार मिक्स कर लेते हैं। ये स्टफिंग हमें बहुत ड्राई नहीं करनी है। अगर बहुत ड्राई हम करेंगे तो पराठा जब खाएँगे हम तो खाते समय उसका स्टफिंग नीचे गिर जाता है और जो बाहर का जो उसका कवर है वो हाथ में रह जाता है। इतना ड्राई हो नहीं करना है हमें। तो बस थोड़ा सा इसको रोस्ट करें ताकि इसका स्वाद और बढ़ जाए। मसालों के साथ इसको थोड़ा सा मैंने भून लिया है। तो गैस बंद कर लेते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद थोड़ा और ड्राई हो जाएगा वो। अब इसको थोड़ा और चटपटा बनाने के लिए मैंने आधा नींबू का रस इसमें डाल दिया और इसको मिक्स कर लेते हैं एक बार। मैंने ये नींबू का रस ठंडा होने के बाद डाला है। इसको मैं हाथ से ही मिक्स कर लेती हूँ एक बार। जैसे कि उबले हुए आलू होते हैं, उस तरह से थोड़ा सा ये चिपचिपा होता है और वैसा ही हमें चाहिए ताकि पराठे में अच्छे से स्प्रेड भी हो जाए और खाने में ये बहुत ड्राई नहीं लगे पराठा। तो अभी हमारे आटे ने अच्छे से रेस्ट कर लिया है सब मसाला वगैरह स्टफिंग बनाते टाइम में। तब इसमें से छोटी सी लोई मैंने निकाल दी है और इसको ऐसा कटोरी का शेप में देने वाली हूँ स्टफिंग भरने के लिए। तो स्टफिंग ज़्यादा भरनी है या कम भरनी है अपने चॉइस पे है। अगर आपने मिर्ची ज़्यादा यूज़ की है, थोड़ा तीखा है तो आप स्टफिंग थोड़ा कम यूज़ कर सकते हैं। तो मराठा, मटर का पराठा वैसे भी सीखने के बाद बहुत टेस्टी से लगता है। जैसे कि कैबेज के पराठे में हमें थोड़ा ज़्यादा स्टफिंग डालना पड़ता है, तभी वो खाते समय अच्छा लगता है। Matar Paratha का वैसा नहीं है। तभी एक कटोरी का शेप दे दिया है मैंने, उसमें थोड़ा सा तेल लगा लिया है ताकि हमारा जो पराठा है वो फूलने में आसानी हो उसको। तो इसमें मैंने स्टफिंग भर लिया है मटार का। अब किनारों को ऐसे थोड़ा सा दबा दबा के उसको हम सील कर देंगे, या फिर आप पूरी की तरह छोटा सा पूरी बेल के उसमें स्टफिंग भर सकते हैं, किनारे जोड़ के उसको भी सील कर सकते हैं।
तो ये हमारा एक लोई तैयार है स्टफिंग भर के। अभी सूखे आटे में उसको थोड़ा सा लपेट के हम इसका पराठा बेल लेंगे। और पराठे यहाँ पे बहुत मोटा नहीं बेलना है हमें, ना कि एकदम पतला, ऐसा मीडियम साइज़ का बेलने वाले हैं। आलू का पराठा थोड़ा सा मोटा हम बेलते हैं ताकि उसका स्वाद वैसे ही अच्छा लगता है मोटा पराठा खाने खाने से। बट मटर पराठे का वैसा नहीं है, थोड़ा सा पतला भी वो अच्छा लगता है टेस्ट में। अगर आप मोटा रखना चाहते हैं तो भी चलेगा, बट यहाँ पे मैं थोड़ा पतला बेल रही हूँ, मीडियम साइज़। आप देख सकते हैं स्टफिंग हमारा पूरा हमारे पराठे में चारों ओर जा चुका है, ऊपर से ग्रीन ग्रीन दिख रहा है, मतलब स्टफिंग अच्छे से स्प्रेड हो चुका है। मैंने तवा भी गर्म करने के लिए रख दिया था, हाई फ्लेम पे तवा गर्म करके लेना है हमें। आप देख सकते हैं कितना मोटा मैंने बेला है इसको, ज़्यादा पतला भी नहीं है और ज़्यादा मोटा भी नहीं है, मीडियम ऐसा है। तो ये तवा गर्म होने के बाद कुछ बूंदे तेल की यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ताकि हमारा जो पराठा है वो चिपके ना। तवा एकदम गर्म है तो उसमें मैंने एक पराठा डाल दिया है। ऊपर से थोड़ा सा पका हुआ जब दिखेगा तब हम इसको पलट देंगे और दोनों साइड में थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें इसको सेकना है। ये पराठे को आप घी लगा सकते हो, बटर लगा सकते हो या फिर तेल भी लगा सकते हो, आपकी चॉइस पे है। अगर बटर या घी लगा रहे हो तो आप गैस से जब पराठा हम नीचे उतारने वाले हैं तब लगाइए ताकि वो जलेगा नहीं, क्योंकि घी जल्दी जल जाता है। तो हमारा पराठा फूल गया है, बट कहीं पे मसाले की वजह से थोड़ा सा वो क्रैक हो जाता है, तो वो इसलिए वहाँ के से स्टीम बाहर निकली है, इसलिए दिख नहीं रहा है, बट अच्छे से हमारा फूल गया है। तो मैं यहाँ पे घी लगा रही हूँ, तो अभी उतारते समय ही मैं इसको घी लगा रही हूँ। तो पराठा आप देख सकते हैं थोड़ा फूला फूला सा लग रहा है हमारा। इसको निकाल लेते हैं। अपनी मनपसंद रायता के साथ, अचार के साथ, आप चटनी के साथ कैसे भी सर्व कर सकते हैं, सब्जी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। मैं एक खोल के दिखाती हूँ, स्टफिंग देखिए एकदम परफेक्ट है, ज़्यादा भी नहीं है कम भी नहीं है। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें और वीडियो देखने के लिए thank you.